आरा लोकसभा क्षेत्र में 1 जून को अंतिम चरण में मतदान होना है, जिसे लेकर बड़े बड़े नेता आरा पहुंच रहे हैं। इसी बीच एक बड़ी खबर सामने निकलकर आ रही है, जहां पूर्व डिप्टी सीएम और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने 7वें चरण के चुनाव से पहले आरा में बड़ा दांव खेल दिया है। संदेश के पूर्व विधायक और जदयू नेता विजेन्द्र यादव ने अपने समर्थकों के साथ जनता दल यूनाइटेड की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देने की घोषणा कर दी है। उन्होंने रविवार को प्रेस वार्ता कर पार्टी से मोहभंग होने पर इस्तीफा देने की घोषणा की है। हालांकि जब वे पार्टी छोड़ने की घोषणा कर रहे थे, तभी पटना से जदयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने उनके 6 साल के लिए पार्टी से निष्कासन का पत्र जारी कर दिया। 7वें चरण के लोकसभा चुनाव मतदान के पहले विजेन्द्र यादव का अचानक जदयू से इस्तीफा अहम माना जा रहा है। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद एनडीए के कार्यक्रमों में वे काफी सक्रिय रहे हैं। ऐसी संभावना है कि सोमवार को आरा में तेजस्वी यादव और राहुल गांधी की संयुक्त सभा में वे राजद का दामन थाम सकते हैं। इस बारे में पूछे जाने पर उन्होंने इससे इनकार नहीं किया और बोले कि अभी कुछ और लोग पार्टी छोड़ने वाले हैं।
सीधा बनाओ।
इस्तीफा तो बहुत दिन पहले से हम सोच रहे हैं कि इस्तीफा हमको दे देना चाहिए, इस दल में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि इस पार्टी में थोड़ा सा भी अनुशासन नहीं है और इस दल के जितने शीर्ष नेता है ऊपर के लोग, नीतीश कुमार जी को तो तबीयत खराब है, वो तो अस्वस्थ हैं, उसके नाजायज़ फायदा ये लोग पार्टी के लोग उठा रहा है। जो नीतीश कुमार को रात दिन गाली देता था चिराग पासवान, उसके पार्टी से जाकर टिकट अपने परिवार के लोगों को दिलवा करके ये लोग अपना प्रचार कर रहा है। कोई जा रहा है उधर कांग्रेस के टिकट लेकर के, जो वरिष्ठ मंत्री है बिहार का, दूसरे पार्टी के टिकट, कांग्रेस के टिकट लेकर के अपने बेटा और बेटी को, लड़की को, परिवार के लोगों को टिकट लेकर के लोग प्रचार कर रहा है। तो थोड़ा सा भी अनुशासन रह नहीं गया इस पार्टी में। और गठबंधन जो टूटा पिछले बार, वो गठबंधन से भी हमको नाराजगी था कि बीजेपी से था तो टूटा क्यों, और टूटा तो फिर जुटा क्यों। तो हम सोच रहे थे कि अब ये दल जनता में काफ़ी इस बात का चर्चा था और लोग तरह तरह के बात बोलते थे, और जो बाबा साहब का, अंबेडकर साहब।